आप सब का स्वागत, 30 अक्तूबर 2018 मंगलवार का दिन, आए जानते हैं क्या कह रहा है, मैं हूँ दीपक कपूर। मेश राशी वालों के लिए स्थिती कुछ ऐसी है, कि बहुत कुछ करने की इच्छा है मन में, पर आपकी कोशिशें भिखती चली जा रहे हैं। मिथुन राशी वालों को इस समझना पड़ेगा कि किसी के प्रती भी आलोशनात्मक रविया अपनाना ठीक नहीं है। और इस समय उन सवालों का जबाव तलाशना आसान नहीं। इंगराशी वालों ही समझ लें कि निजी जीवन के हालात संभालने से ही संभलेंगे। सिर्फ सपने देखने से कुछ हासिल होगा नहीं। मिले जुले हालात होने के बावजूद ये समय ही कुछ ऐसा है जो आपकी नींद और आपके चैन को कम करता हुआ नजर आ रहे है। कने राशी वाले ही समझ लें कि जिन्दगी के सुख और सुकून से भी बहुत सारी प्रेरना मिलती है ताके उस अच्छाई को बनाये रखा जा सके। यहीं वज़ाए कि आप अपने काम काज की तवज्जो को भढ़ा रहे हैं और आपकी मेहनत उभर कर आ रहे हैं। लोगों की अच्छी बनती हुई भूमिका भी आपको जिन्दगी के सही रास्ते पर चलने के लिए मदद कर सकती है। तुला राशी वालों के लिए आपकी कोशिशें आपको बड़ा लाब दे सकते हैं। पर ऐसे में हालात भी आपकी हर तरह से मदद करते चला जाएं। तो आपकी उपलब्धियों का निया दोर खुल सकता है। पर उधार लेकर जुरूत से ज्यादा पैसा जुटाने से पूरी मदद करें। पर सबसे बड़ी बात ये है कि आप अपनी मेहनत से कुछ भी हासिल कर सकते हैं। ननु राशी वालों के खिलाफ होते चले जाएंगे लोग तो आपको बहुत तकलीफ होगी। और ऐसे में आपके फैसले भी गलत होते चले जाएंगे। इसी चीज़ स पर अपने मन के भटकाव को हटाकर लोगों को थोड़ासा और समझने की कोशिश करने होगी। मकर राशीवालों की कोशिशे बहुत कुछ कर सकती हैं लेकिन पैसे से जुड़े फैसले गलत हो सकते हैं। अगर लोगों पर जुरूद से ज्यादा भरुशा करेंगे तो फिर भी ये समय बहुत संभल कर चलने का नीन राशी वालों की कामकाज की स्थिति भी ठीक है और लोग भी मददगार है ऐसे में घर परिवार का सुख बना रहे हैं ये भी अपने आप में बहुत बढ़ी वाद किसी प्यार कर रिष्टे को आगे बढ़ाने का समय अनुकूल नहीं यह था जी आप सब के लिए आज का राशीव नवश्क्राइब लिए नवश्क्राइब